हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हैशटैग सक्सेस विद दीपक में। आज हम प्रोटीन सिंथेसिस Inhibitor का पार्ट 2 लेके आ रहे हैं। पहले हमने पढ़ा था कि इसके कितने टाइप्स होते हैं और इसके अंदर क्या-क्या आते हैं। आज हम इसके ड्रग्स के बारे में पढ़ेंगे। डॉक्सीसाइक्लिन ये क्या में यूज होता है, ठीक है, इसका क्या इंडिकेशन है। तो ये जो डॉक्सीसाइक्लिन है वो मेनली हम कैप डिजीज में देते हैं एज ए अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव कहने का क्या मतलब है, पहले कैप का क्या मतलब है, तो कैप मतलब होता है कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया। तो कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया के लिए जो ड्रग्स है वो है इरिथ्रोमाइसिन, लेकिन इसका शायद कॉस्ट ज़्यादा होता होगा, इसलिए कॉस्ट इफेक्टिव अल्टरनेटिव कैप के लिए कौन सा दिया जाता है, डॉक्सीसाइक्लिन। ठीक है, अब देखिए, अब कोई बीमारी है, कोई डिजीज है, उसमें हम ड्रग्स देते हैं मैक्रोलिड। किसी भी कारण मैक्रोलिड अवेलेबल नहीं है तो उसमें, उसमें उसके अल्टरनेटिव में हम क्या दे सकते हैं, डॉक्सीसाइक्लिन प्लस बीटा लैक्टम। ये ज़्यादा माना जाता है सही है। अगर वो जो मेन ड्रग्स है वो किसी कारण या कोई साइड इफेक्ट या उसका ना मिलने के कारण अगर नहीं हो रहा है तो हम उसका अल्टरनेटिव कैसे यूज करेंगे, कैप के लिए डॉक्सीसाइक्लिन और मैक्रोलिड के लिए डॉक्सीसाइक्लिन प्लस बीटा लैक्टम अल्टरनेटिव की तरह यूज करेंगे। अब क्या कह रहा है, the first line use of tetracycline in infection. Tetracycline माने कौन कौन से डिजीज में tetracycline as a first line of drug use होता है, तो कॉक्सिएला बर्नीटी जिसके कारण क्यू फीवर होता है, क्लेमिडोफिला सिटासी जो ये मेनली इस, ये बर्ड से हमारे में आता है, मतलब ये इन्फेक्शन सबसे पहले बर्ड में होता है और उसके बाद बर्ड से क्या होता है, हमारे में आता है। ठीक है, अब क्या है, फ्रांसिसेला तुलारेनेसिस, इसमें जो बीमारी होता है उसको कहते हैं तुलारेमिया। ये मेनली किसमें होता है, तो डॉग फीवर, डॉग से होता है या डियर फ्लाई फीवर होता है। ठीक है, अब क्या है, इनहेल्ड बैसिलस एंथ्रासिस, इसका जो डिजीज होता है उसको कहते हैं एंथ्रैक्स। ठीक है, ये मेनली हम, ये क्या एंथ्रैक्स स्पोर को क्या करते हैं, हम इनहेल कर जाते हैं, जिसके कारण हमें ये डिजीज होता है। तो ये सब के लिए कौन सा first line of drug use करते हैं, तो टेट्रासाइक्लिन। अब क्या हो गया, अब कौन सा ड्रग्स है, तो मे-, मेफ्लोक्यून। मेफ्लोक्यून तो आप समझ लीजिए एंटीबैक्टीरियल एजेंट है, सॉरी एंटी मलेरियल एजेंट है। जब आप मलेरिया पढ़ रहे होंगे तो ये ज़रूर पढ़ें, जहाँ पर भी क्यूनिन आ जाता है वो किसके लिए यूज होता है, मलेरिया के लिए होता है। जैसे कि क्लोरोक्विनोलोन, फ्लोरोक्विनोलोन, ये मलेरिया के लिए फिक्स होता है। ठीक है, डॉक्सीसाइक्लिन फिर से आ गया, use increasingly in the area where there is resistant to और in patient who has side effect of mefloquine. अब कह रहा है कि देखिए फर्स्ट लाइन तो एंटी मलेरिया में मेनली फ़र्स्ट लाइन तो क्लोरोक्विनोलॉन दिया जाता है, लेकिन कुछ कुछ जगह पे हम मेफ्लोक्विनोन देते हैं जहाँ पर क्लोरोक्विनोलॉन से रेजिस्टेंस हो। लेकिन अगर मान लीजिए कि वहाँ पर कहीं पर मेफ्लोक्विनोन प्रेजेंट नहीं है तो हम क्या देंगे? डॉक्सीसाइक्लिन देंगे अल्टरनेटिव की तरह, ठीक है। उसी फिलेरिया फिलेरिया फिलेरियासिस, ये किस डिजीज़ के कारण होता है? तो बुचेरिया बैनक्रॉफ्टी के कारण होता है, ठीक है। तो इसमें हम मेनली क्या देते हैं? देख देते हैं डाइथाइल कार्बाजीमाइन कार्बाजीमाइन, ठीक है। और इसको किसके साथ दिया जाता है? तो डॉक्सीसाइक्लिन के साथ कॉम्बिनेशन करके दिया जाता है। किस डिजीज में? तो फिलियारिसिस। इसमें पैर, हाथ, हम लोग लोकल भाषा में हाथी पैर या कछुआ पैर कहते हैं, ठीक है। अब ये क्या करे? डॉक्सीसाइक्लिन। डॉक्सीसाइक्लिन मेनली कौन कौन से डिजीज में यूज होता है? तो ये यूज होता है कम्युनिटी एक्वायर्ड मर्सा में। तो मर्सा क्या है? तो मर्सा का फुल फॉर्म होता है मेसिथिलिन रेजिस्टेंस स्ट्रेप्टोकोकस ए। ये क्या है? तो ये मेनली इन स्किन इन्फेक्शन है, जो मेनली कहाँ कहाँ होता है? मेनली किस किस कारण से होता है इसमें? तो इन्फेक्शन होता है हार्ट बल्ब में, लंग में और बोन और ज्वाइंट में, ठीक है। तो मर्सा किसमें होता है? तो कम्युनिटी एक्वायर्ड, कम्युनिटी एक्वायर्ड है, इसका मतलब ये है कि ये कम्युनिटी के बेसिस पे होगा और मेसिथिलिन रेजिस्टेंस स्ट्रेप्टोकोकस ए, ठीक है। रिकेट्सिया, रिकेट्सिया एक फैमिली का नाम है, इसके अंदर बहुत सारे डिजीज आते हैं, ठीक है। तो कौन से डिजीज आते हैं? तो इसके कारण जो डिजीज होता है, जो मेन डिजीज होता है उसका नाम है रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर। क्या? रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर। ये याद रखिएगा कि रिकेट्सिया के कारण जो होता है वो कौन सा डिजीज होता है? रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर। अब क्लेमीडिया, क्लेमीडिया है जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है और ये ये क्लेमीडिया स्पीसीज के द्वारा ही होता है। अब आ गया माइकोप्लाज्मा। ऐसे करके ये सारे ड्रग्स हैं जिसमें ये सारी बीमारियां हैं जिसमें हम क्या यूज कर यूज करते हैं? डॉक्सीसाइक्लिन यूज करते हैं, ठीक है। जो माइकोप्लाज्मा है ये एक बैक्टीरिया है जिसमें क्या होता है? सेल वॉल नहीं होता है, और सेल वॉल नहीं होता है लेकिन उसमें सेल मेम्ब्रेन होता है। और ये मेनली क्या होता है इसका करेक्टरिस्टिक, ये नेचुरली रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक। ये क्या है? एंटीबायोटिक मेनली इसमें कौन से यूज होता है? तो बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक इसमें यूज होता है, ठीक है। इसका करेक्टरिस्टिक क्या है? तो make them naturally resistant to Antibiotic that target cell wall synthesis मतलब ये जो माइकोप्लाज्मा है ना, इसमें मेनली क्या होता है, टारगेट होता है सेल वॉल का सिंथेसिस, जिसमें हम कौन सा ड्रग्स यूज करते हैं, बीटा लैक्टम। अब कौन सा आ गया, बोरेलिया। बोरेलिया का क्या होता है कि बोरेलिया है ना, ये भी एक बैक्टीरिया है जो स्पिरोसिटे फायरम के अंदर आता है। इसके कारण ए, कौन सा डिजीज होता है, तो लाइम डिजीज होता है। कौन सा लाइम, तो लाइम बोलेरियोसिस, ठीक है। ये किसके कारण होता है, तो ये जुन जुनोटिक है, मतलब एनिमल के कारण होता है। कौन से एनिमल, तो टिक या lice, depends on the species of bacteria, ठीक है। अब क्या है, तो अब है यसेनिया नहीं, अब है ब्रूसिलियोसिस। ब्रूसियोलोसिस क्या है, ये हाईली कंटाजियस है। ये सारे जो डिजीज है ना, वो मेनली एनिमल के द्वारा आ रहे हैं, नीचे वाले, ठीक है। ये भी ब्रूसियोलोसिस भी क्या है, एनिमल के द्वारा आता है। अगर एनिमल के द्वारा ट्रांसमिटेड होता है तो उसको कहते हैं जूनोसिस, ठीक है। लेकिन ये जो ब्रूसिलियोसिस है ये कैसे होता है, तो इंजेशन ऑफ अनपैस्चराइज्ड मिल्क या uncooked meat of infected animal, मतलब कोई भी एनिमल जिसको इन्फेक्शन होया हुआ है उसका हम मीट खा रहे हैं बिना पकाए हुए, या मिल्क जो पैस्चराइज्ड नहीं है, या close contact with their secretion, मतलब जो एनिमल इन्फेक्टेड है उससे हम क्लोज कांटेक्ट में आ रहे हैं, तो ये डिजीज होगा। इस डिजीज में कैसा फीवर होता है, तो अनडुलेंट फीवर होता है, मल्टा फीवर होता है और मेडिटेरेनियन फीवर होता है। ये सब याद रखिएगा, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आ गया यर्सिनिया पे, यर्सिनिया पेस्टिस। यर्सिनिया पेस्टिस क्या है, तो यर्सिनिया पेस्टिस, यर्सिनिया पेस्टिस क्या है, ये gram negative non motile rod shape क्या है, कोकोबैसिलस बैक्टीरिया है, ठीक है। अब इसका ये इसके कारण कौन सा होता है, ये किसके कारण होता है, तो ये ओरिएंटल लेथ रैथ फ्लिया के कारण होता है। किसके कारण, ओरिएंटल रैथ फ्लिया। ये क्या होता है, जब ये इन्फेक्टेड होता है और हमारे ये स्नैक्स ये सब में आ जाता है तो क्या हो जाता है, हमें ये डिजीज हो जाता है। कौन सा डिजीज, तो यर्सिनिया पेस्टिस। इसके कारण क्या होता है, प्लेक्यू हो जाता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, इसके तीन मेन फॉर्म होते हैं इस डिजीज के, एक तो निमोनिक, दूसरा सेप्टिकेम और तीसरा बुबोन बुबोनिक प्लेक्यू। जो प्लेक्यू फॉर्म होता है यर्सिनिया पेस्टिस में, वो मेनली तीन फॉर्म में होते हैं, निमोनिक, सेप्टिसेमिक और बुबोनिक प्लेक्यू, ठीक है। अब आ गया कौन सा, तो फ्रांसिसेला तुलारेंसिस। ये क्या है, अब ये क्या है, तो ये एक pathogenic species of gram negative coccobacilli है, ठीक है। इसके कारण कौन सा कॉजेटिव एजेंट है, तो इसका कॉजेटिव एजेंट है टुलारेमिया। इसके कारण क्या होता है? निमोनिया होता है। क्या होता है? निमोनिया। अब अगला कौन सा पाथ है? तो अगला है विब्रियो कोलरा। विब्रियो कोलरा क्या है? तो ये gram negative comma shape bacteria. ये क्वेश्चन बहुत आता है कि कोमा शेप बैक्टीरिया किसको कहते हैं? तो विब्रियो कोलरा। ये मेनली कहाँ पे होता है? तो ये मेनली ब्रैकिशियस साल्ट वाटर में होता है, ठीक है। ये कैसे होता है? तो सी फ़ूड खाने के कारण होता है। और क्या होता है? तो कोरिया होता है, कोलीरा होता है इसके कारण। क्या? कोलीरा। और इसके सिम्टम क्या है? तो मेन सिम्टम होते हैं बातरी डायरिया, ठीक है। और वोमिटिंग भी हो जाता है कभी कभार। कब वोमिटिंग होता है? Within hours to two to three days of ingestion. मतलब आप जब खा ये ये विब्रियो कोला खाते हैं, ए, मतलब उसका जब इन्फेक्शन अंदर जाता है उसके विद इन आवर्स या दो से तीन घंटे दो से तीन डे तक खाने के बाद ये बीमारी हमें होती है, उसमें वोमिटिंग होती है, ठीक है। अब आ गया कैम्पाइलोबैक्टर फीटस। अब कैम्पाइलोबैक्टर फीटस क्या होता है? तो ये भी एक ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है, लेकिन ये क्या है? एस शेप रद्द है, याद रखिएगा। अभी जो दो पर है वो क्या था? बेसिलस था, लेकिन ये क्या है? एस शेप रद्द है। कौन? कैम्पाइलोबैक्टर फीटस, ठीक है। ये भी क्या है? ये विब्रियो जीनस के अंदर आता है। और इसके कारण कौन सा बीमारी होता है? इसका जो मेन एनिमल होता है वो क्या होता है? कैटल और सीप। अब ये कहाँ पे, किसके कारण होता है? तो कॉजेटिव एजेंट है सी जेजुनम। इसके कारण कौन सा डायरिया होता है? प्रोफ्यूज डायरिया होता है, याद रखिएगा। जो हम लोग अभी थोड़ा देर पहले कोल्ला पढ़े थे उसमें वातरी डायरिया होता था, और जो कंपाइलोबैक्टर है उसमें कौन सा डायरिया होता है? प्रोफ्यूज डायरिया होता है, ठीक है। इसमें क्या क्या होता है? तो bloody blood grossly bloody diarrhoea होता है, हेडेक होता है, मलेस होता है और फीवर होता है। ये मेनली कितना दिन तक रहता है? तो फाइव टू एट डेज तक रहता है। अब सी जेनिनो है ना, इसके कारण एक और सिंड्रोम होता है जिसका नाम है गुलियन बेरी सिंड्रोम, ठीक है। और इसके कारण क्या होता है? रिएक्टिव अर्थराइटिस भी होता है, ठीक है। अब आते हैं अगले डिजीज में। अगले डिजीज का क्या नाम है? हेमोफिलस डुक्रेई। अब हेमोफिलस डुक्रेई क्या है? तो Haemophilus ducreyi fastidious gram negative coccobacillus है, ठीक है। ये क्या है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, जिस जो जिसमें क्या होता है? कैनक्रॉइड होता है। क्या? कैनक्रॉइड, याद रखिए। अब कैनक्रॉइड का मतलब क्या है? तो एक major cause of genital ulceration. ये क्या है? इसके कारण मेजर कॉज होता है क्या? जेनाइटल अल्सरेशन। जेनाइटल अल्सरेशन मतलब क्या होता है? जेनाइटल एरिया में अल्सर हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है? पेनफुल सोल हो जाता है। कहाँ पर? जेनाइटल एरिया में, ठीक है। तो हेमोफिलस ड्यूक्रेई का मेन पहचानने का तरीका क्या है? तो कैनक्रॉइड, मतलब जेनाइटल एरिया में क्या हो जाएगा? पेनफुल सोर हो जाएंगे। किसके कारण? तो ये अल्सरेशन के कारण, ठीक है।
अब क्या है? एनाप्लाज्मा फैगोसाइटोफिलम। अब ये एनाप्लाज्मा फैगोसाइटोफिलम क्या होता है? ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, ठीक है। ये मेनली किसके कारण होता है? तो ये सीप और कैटल, मतलब सीप और कैटल जो है क्या है इसका रिजर्वायर्स है, ठीक है। इसके द्वारा कौन सा फीवर होता है? तो टिक बॉर्न फीवर और पास्टल फीवर, ये अलग-अलग ये पैथोजन के कारण अलग-अलग फीवर होते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। अब क्या हो रहा है? तो अब आ गया urea plasma urealyticum. Urea plaza plasma urealyticum क्या है? यूरिया प्लाज्मा यूरियाटिकम ये क्या है? ये एक बैक्टीरिया है जो किसके जीनस के अंदर आता है? यूरिया प्लाज्मा जीनस के अंदर आता है, ठीक है। इसके कारण जो ये स्पीसीज होती है, स्पीसीज के अंदर क्या होता है कि ये स्पीसीज मेनली सेक्सुअली ट्रांसमिटेड है। और ये कौन सा टाइप का इन्फेक्शन है? ये एक टाइप का यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है। मतलब यह है कि सेक्सुअली ट्रांसमिशन के कारण क्या होगा? यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होगा। किसके कारण? तो यूरिया प्लाज्मा यूरियालाइटिकम के कारण, ठीक है। अब अगला डिजीज कौन सा है? क्यू फीवर। क्यू फीवर किसके कारण होता है? तो वर्णिति के कारण होता है। अगला है rhyme Lyme disease. Lyme disease क्या है? लाइम डिजीज भी एक बीमारी है जो किसके कारण होता है? लाइम बोरेलियोसिस के कारण होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है? इसमें क्या होता है कि ये स्प्रेड होता है टिक के द्वारा। किसके द्वारा? तो इसमें जो रिजर्वायर है वो टिक है। इसमें क्या होता है? मोस्ट कॉमन साइन क्या है? तो रेडनेस ऑन स्किन, जिसको क्या कहते हैं? इराथेवा माइग्रेन। मतलब कि अगर इराथेवा माइग्रेन कहीं पे देखे तो वो किसके कारण होता है? लाइम डिजीज के कारण होता है, ठीक है। और कौन सा इसमें वेक्टर है? तो टिक वाइट। अब क्या है? इनहेल एंथ्रेक्स, ये तो पहले ही बता चुके थे इनहेल एंथ्रेक्स क्या होता है। अब आते हैं non infectious condition. Non infectious condition क्या होता है? मतलब एबिलिटी टू रिड्यूस इन्फ्लामेशन। अगर इन्फेक्शन होगा तो इन्फ्लामेशन होगा, अगर इन्फेक्शन नहीं हुआ तो इन्फ्लामेशन धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो क्या होता है? Minocycline may be use for early rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis में कौन सा हम ड्रग्स यूज करते हैं? मीनोसाइक्लिन। याद रखिएगा, अर्थराइट रूमेटॉइड अर्थराइटिस में मीनोसाइक्लिन यूज किया जाता है। Tetracycline is administered intrapleurally for the control of malignant pleural effusion. Drugs को याद करने के लिए ड्रग्स लिखिए और उसके बगल में उसका डिजीज लिख लीजिए तो जल्दी याद होगा। टेट्रासाइक्लिन क्यों यूज होता है? तो मैलिग्नेंट प्लूरल इफ्यूजन के लिए, ठीक है। सॉरी, अब क्या है? क्लोरैम्फेनिकॉल, ठीक है। अब ये क्या होता है? तो ये भी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एक्टिविटी है, मतलब दो यूज हुआ है ब्रॉड स्पेक्ट्रम में। एक क्या है? तो एक है टेट्रासाइक्लिन, दूसरा है क्लोरैम्फेनिकॉल। मैंने जो कोड बनाया है वो है क्या है? टीचर और चिल्ड्रन बोध पे लिखते हैं। टीचर और चिल्ड्रन क्या है? बोध पे लिखते हैं। टीचर से हो जाएगा टेट्रासाइक्लिन, तो टीचर से ते, ते, साइक्लिन कैसे, तो टीचर में क्या होती है? साइकिल लाइन करती है, तो टेट्रासाइक्लिन और क्लोर ये चिल्ड्रन से हो जाएगा क्लोरैम्फेनिकॉल, ठीक है। अब ये क्या है? ये दो, जो क्लोरैम्फेनिकॉल है ये टिश्यू को पेनिट्रेट बहुत अच्छा से करता है और ये एक्सपेंसिव ड्रग्स में नहीं आता है। तो ये किस लिए यूज होता है? ये फर्स्ट लाइन ऑफ थेरेपी है किसका? इंटेरिक फीवर का। ये याद, फर्स्ट लाइन ऑफ थेरेपी याद जरूर रखिएगा, ठीक है। अब ये अल्टरनेटिव थेरेपी किसके लिए होता है? तो अभी जो पढ़ाया था एंथ्रेक्स के लिए और प्लेक्यू के लिए। प्लेग्यू किसके कारण हुआ था? तो यर्सिनिया पेस्टिस के कारण, ठीक है। अब क्या है? मोआ। मोआ क्या है इसका? किसका? क्लोरैम्फेनिकॉल का। Enter the cell by an energy dependent process, मतलब ये सेल में इंटर करता है कैसे? एनर्जी को यूज करके। अब ये क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करता है by reversible binding of larger fifty S sub unit of seventy S ribosomal. देखिए राइबोसोमल में दो होता है, सेवेंटी एस और थर्टी एस, तो ये सब यूनिट है। अब इसका भी सब यूनिट होता है, मतलब सेवेंटी का भी सब यूनिट होता है, फिफ्टी एस और ट्वेंटी एस। तो ये जो क्लोरैम्फेनिकॉल है ये फिफ्टी एस को क्या करता है? इनहिबिट करता है बाइंडिंग से, ठीक है। अब क्या है? Produces a static effect against most susceptible micro organism. ये क्या करता है? स्टैटिक इफेक्ट लाता है। और क्या करता है? मेनिंजियल पैथोजेन में ये बैक्टीरिसाइडल की तरह यूज होता है। क्या की तरह? बैक्टीरिया साइडल। बैक्टीरिया साइडल कहने का मतलब है ये बैक्टीरिया को किल करता है। In vitro activity, in vitro activity क्या होता है? जनरली बैक्टीरियोस्टैटिक। जो इन विट्रो एक्टिविटी होता है वो वीवो एक टेक्निक होता है जिसमें क्या करते हैं हम एक्सपेरिमेंट करते समय हम जो टेस्ट करते हैं वो करते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म पे, और इन वाइवो भी होता है, सॉरी इन वाइवो में हम जो टेस्ट करते हैं वो लिविंग ऑर्गेनिज्म पे करते हैं, कोई भी एक्सपेरिमेंट करना रहता है तो। और इन विट्रो में क्या करते हैं, कोई भी मेडिकल एक्सपेरिमेंट करते हैं उसमें क्या करते हैं, हम कोई एक कंपोनेंट निकालते हैं ऑर्गेनिज्म का और उसके बाद उसका क्या करते हैं, उसको लेबोरेटरी में चेक करते हैं, ठीक है। अब क्या हो गया, तो इन इन विट्रो एक्टिविटी है तो ये क्या है, जनरली बैक्टीरियोस्टैटिक है, ये बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोकता है, लेकिन अगर ये ज़्यादा मात्रा में ले ले लें तो ये बैक्टीरियोसाइडल हो सकता है, ठीक है। तो इन इन विट्रो में हम मेनली कौन सा ये पैथोजन को हम देखते हैं, तो सेल्मोनीला, ठीक है। और कौन सा, अगर मेनिंजाइटिस होया हुआ है तो एच इन्फ्लुएंजा, एच निमोनिया और एच मेनिंजाइटिस, ठीक है। ये तीनों मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म होता है कब, तो मेनिंजाइटिस में, जो हम देखते हैं इन विट्रो एक्टिविटी से, ठीक है। और ये किसके लिए सस्पेक्टिबल है, तो क्लोरामफेनिकॉल के लिए। कौन सा, क्लोरामफेनिकॉल, जिसके बारे में अभी पढ़ रहे हैं। फार्माकोलॉजी क्या है, तब in encapsulated form chloramphenicol is well absorbed, मतलब ये जीआई ट्रैक से वेल ऑब्जर्व होता है जब ये इनकैप्सुलेटेड रहता है, ठीक है। क्या कह रहा है, chloramphenicol palmate palmitate ester it is inactive. अब पूछेगा कि जो ये इनएक्टिव फॉर्म ऑफ क्लोरामफेनिकॉल क्या होता है, तो क्लोरामफेनिकॉल पाल्मिटेट ईस्टर, ठीक है, जो हाइड्रोलाइज होता है कहाँ पे, अपर इंटेस्टाइन ट्रैक में, और बन जाता है क्या, एक्टिव क्लोरामफेनिकॉल। मतलब जो हम ड्रग्स लेते हैं वो इनएक्टिव फॉर्म में रहता है और जब वो हमारे अपर इंटेस्टाइनल ट्रैक में जाता है तो वो हाइड्रोलाइज बन के एक्टिव हो जाता है, ठीक है। मेटाबॉलिज्म कहाँ से होता है, लीवर के द्वारा। क्या क्या फार्माकोलॉजी में पढ़ना रहता है, आदमी, A D M E, absorption, distribution, D से क्या होता है डिस्ट्रीब्यूशन, एम से मेटाबॉलिज्म, ई से एक्सक्रीशन। तो एब्जॉर्प्शन हुआ स्मॉल इंटेस्टाइन, डिस्ट्रीब्यूशन ब्लड, अब क्या है मेटाबॉलिज्म लीवर, और एक्सक्रीशन तो मेनली किडनी के द्वारा होता है। ये जो ड्रग्स है वो क्या होता है, इसका ये क्या होता है, क्रॉस कर जाता है प्लासेंटा को, ठीक है, और कभी कभी ये क्रॉस कर जाता है ब्रेस्ट मिल्क को भी। New born metabolize the antibiotic at a slow rate. जो बच्चे होते हैं ना, जो न्यू बॉर्न होते हैं, वो जो इस एंटीबायोटिक को स्लो रेट में मेटाबोलाइज करते हैं क्योंकि उनका स्मॉल इंटेस्टाइन पूरी तरह डेवलप नहीं होता है, ठीक है। Half life in adult 4.1 hours. ये पेनिट्रेट करता है अच्छे से आई में, क्यों, कैसे, तो जब बच्चा सॉरी जब फीटस निक ये प्लासेंटा से वेजाइना के थ्रू निकलते रहता है तो ये जो इन्फेक्शन है ये आई के कांटेक्ट में आता है और ये क्या होता है, ये आई के कांटेक्ट में आने के बाद आई को इन्फेक्टिव कर देता है, ठीक है। तो वही कह रहा है। अब क्या है, slightly dialysable and does not require supplemental dosing during haemolysis, haemodialysis and peritoneal dialysis. ये क्या है, ये कभी कभी डायलाइसिस में यूज होता है लेकिन ये सप्लीमेंट की तरह यूज नहीं होता है। इसका ये कंट्रा इंडिकेशन क्या है कि ये हेपेटिक फेलियर, जिस पेशेंट को लीवर ख़राब है उसमें हम ये ड्रग्स यूज नहीं करते हैं।
टॉक्सिसिटी क्या है? तो हर ड्रग्स का टॉक्सिसिटी ज़रूर याद रखिएगा। इसके कारण ए प्लास्टिक एनीमिया होता है, बोन मैरो सप्रेशन होता है, ग्रे बेबी सिंड्रोम ये मेन है। पूछेगा ग्रे बेबी सिंड्रोम किस डिजीज के कारण होता है, सॉरी किस ड्रग्स के कारण होता है, तो ग्रे बेबी सिंड्रोम होता है क्लोरैम्फेनिकॉल के कारण, ऑप्टिक न्यूराइटिस और हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन। ठीक है, अब क्या है इंडिकेशन, तो ये क्लोरैम्फेनिकॉल क्यों दिया जाता है? तो ये दिया जाता है थायराइड फीवर के कारण। ठीक है, और ये कब इफेक्टिव होता है? तो ये इफेक्टिव होता है वैंकोमाइसिन रेजिस्टेंस इंटेरोकोकस फेसिकम के साथ। मतलब क्या है, अगर किसी को वैं अगर इंटेरोकोकस में हम क्या देते हैं, वैंकोमाइसिन देते हैं, अगर इंटेरोकोकस में वैंकोमाइसिन से रेजिस्टेंस हो तो कौन सा ड्रग्स देंगे, क्लोरैम्फेनिकॉल देंगे। और किस डिजीज में यूज होता है? तो स्क्रब, म्यूरिन और एपिडेमिक टाइफस में होता है। कभी कभी ये यूज एक्टिव होता है अगेंस्ट प्लेग्यू, एंथ्रैक्स और तुलारेमिया। इंडिकेशन क्या है, मतलब इंडिकेशन तो बता दिए। अब कह रहा है ये अल्टरनेटिव एंटीबायोटिक की तरह यूज होता है। ठीक है, तो डॉक्सीसाइक्लिन रिकेट्सिया इन्फेक्शन हो रहा है और डॉक्सीसाइक्लिन नहीं है तो कौन सा देंगे, क्लोरैम्फेनिकॉल देंगे। तो रिकेट्सिया इन्फेक्शन का ये ड्रग ऑफ कौन कौन ड्रग कौन सा है, डॉक्सीसाइक्लिन। लेकिन अगर डॉक्सीसाइक्लिन नहीं है तो हम क्या देंगे, ये क्लोरैम्फेनिकॉल देंगे। ठीक है, अल्टरनेट थेरेपी फॉर तुलारेमिया और किसके लिए, एनमेनिंजाइटिस के लिए है और इस निमोनिया के लिए है। ठीक है, अब आ गया मैक्रोलीड। मैक्रोलीड में हम अगले वीडियो में लेके आएंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, see you.